नमस्कार दोस्तों, BSA tricky classes में आपका स्वागत है। और अब आप अपने चैनल को UnAcademy लर्निंग ऐप पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिससे के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करा दिया गया है। यहाँ UnAcademy पर आपको मिलेंगी U P triple S C, lower P C S, R R B N T P C, R R C group D के लिए मैथ और रीजनिंग की स्पेशल क्लासेस, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगी और बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। तो प्लीज़ हमें फॉलो कीजिए UnAcademy लर्निंग ऐप पर। तो दोस्तों शुरू करते हैं हम लोग आज की अपनी वीडियो। आज की वीडियो में हम लोग साइंस के स्पेशली फिजिक्स के पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे यहाँ पर, और ये सारे पॉइंट आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, खासकर rrb ntpc और rrb group d के लिए। तो मुझे उम्मीद है इसमें से आपको कुछ ना कुछ क्वेश्चन तो ज़रूर मिलेंगे, लगभग पाँच से दस क्वेश्चन आपको इसमें एग्जिट मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं। पहला पॉइंट पहला पॉइंट ये कह रहा है कि एक प्रकाश वर्ष कितने वर्ग के मीटर के बराबर होता है। तो एक प्रकाश वर्ष होता है nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर के बराबर, ठीक है। और एक पारसेक एक पारसेक होता है nine three point two six प्रकाश वर्ष, या अगर इसे मीटर में देखेंगे तो हो जाएगा three point zero eight into ten की पावर सिक्सटीन मीटर, ठीक है। तो ये सारे जो हैं यूनिट्स हैं, ये आपको सारे ऐसे ही याद रखने हैं। जैसे एक न्यूटन होता है टेन की पावर फाइव डाइन के, ये पिछली बार आया हुआ क्वेश्चन है कि एक न्यूटन कितने डाइन के बराबर था, तो एक न्यूटन टेन की पावर फाइव डाइन के बराबर था। एक जूल होता है टेन की पावर सात अर्ग के बराबर। एक वाट सेकेंड होता है एक जूल के बराबर। एक वाट घंटा होता है छत्तीस सौ जूल के बराबर। और एक किलो वाट घंटा होता है three point six into ten की पावर सिक्स जूल के बराबर। और एक अश्व शक्ति यानी हॉर्स पावर होता है seven point four seven four six watt के बराबर, ठीक है। तो ये जो हैं इतने सारे स्केल, ये आपको ऐसे ही याद रखने हैं और इसमें से एक क्वेश्चन तो आपको ज़रूर मिल जाएगा, डेफिनेटली ये क्वेश्चन आपको मिलेगा, ठीक है। अब हम अपने आगे के पॉइंट्स की तरफ चलते हैं। ये कह रहा है चंद्रमा पृथ्वी का एक प्राकृतिक उपग्रह है। देखिए यहाँ पर एक प्राकृतिक शब्द आ रहा है, प्राकृतिक उपग्रह यानी नेचुरल सैटेलाइट है। और जबकि N A I N S sat B ये पृथ्वी का कृत्रिम उपग्रह है। कृत्रिम उपग्रह का मतलब है ये मानव निर्मित है और मनुष्यों ने बनाया है इसे, ठीक है। तो जब आपको ये पूछा जाए कि प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है तो आप चंद्रमा बताएंगे, और कृत्रिम उपग्रह पूछा जाएगा तो आप इसका नाम लेंगे इनसेट बी का, ठीक है। आगे चलते हैं अगले पॉइंट की तरफ। उपग्रह की कक्षीय चाल उसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करती। देखिए ये क्वेश्चन ऐसे आता है कि उपग्रह की जो कक्षीय चाल होती है वो किसके किस फैक्टर पर डिपेंड नहीं करती, तो आपको पता होना चाहिए कि वो द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करती। एक ही त्रिज्या में की कक्षा में विभिन्न विभिन्न द्रव्यमानों के उपग्रह की चाल समान रहती है। मान लीजिए एक कक्षा है और उसमें कोई जो है काफ़ी हाई द्रव्यमान का पिंड है और कोई छोटा सा कम द्रव्यमान का पिंड है, लेकिन जो उनकी चाल होगी कक्षीय चाल वो समान होगी, ठीक है, क्योंकि वो उसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करती। यहाँ पे द्रव्यमान कोई इशू नहीं रखता। आगे चलते हैं। उपग्रह की कक्षीय चाल उसके पृथ्वी तल की ऊंचाई यानी कक्षीय त्रिज्या पर निर्भर करती है।
और उपग्रह पृथ्वी से जितना दूर होगा उसकी उसकी चाल उतनी ही कम होगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी नहीं है। देखिए मान लीजिए ये पृथ्वी है और इससे अगर कोई दूरी पर चक्कर लगा रहा है उपग्रह तो उसकी चाल जो होगी वो कम होगी, और अगर कोई पिंड पास में है पृथ्वी के तो उसकी चाल ज़्यादा होगी। ठीक है, तो ये दूरी पर यानी कक्षीय त्रिज्या पर निर्भर करती है उसकी चाल। तो ये पॉइंट्स हैं, ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। अगला है पृथ्वी तल की अति निकट चक्कर लगाने वाले उपग्रह की कक्षीय चाल लगभग कितनी होती है? तो आठ किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। यानी पृथ्वी तल के जो सबसे पास चक्कर लगाएगा उपग्रह उसकी चाल लगभग कितनी होगी? आठ किलोमीटर प्रति सेकंड, यानी एक सेकंड में वो आठ किलोमीटर की दूरी तय करेगा। अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं हम लोग। पृथ्वी के अति समीप चक्कर लगाने वाले उपग्रह का परिक्रमण काल एक घंटा चौबीस मिनट होता है। ठीक है, अगर इसे हम लोग कई बार ऐसा आ जाता है क्वेश्चन में एट्टी फोर मिनट, मतलब एक घंटा साठ मिनट हो गया और फिर आप उसे चौबीस मिनट जोड़ेंगे तो एट्टी फोर मिनट हो जाएगा। और उपग्रह का जो परिक्रमण काल है इसे टी से डिनोट करते हैं। ठीक है, तो अति पास समपास या अति समीप चक्कर लगाने वाले उपग्रह का परिक्रमण काल एक घंटा चौबीस मिनट होता है, यानी एट्टी फोर मिनट। भूतुल्यांकी कक्षा के उपग्रह संचार उपग्रह स्थापित करने की संभावना सबसे पहले आर्थर सी क्लर्क ने व्यक्त की थी। आर्थर सी क्लर्क एक साइंटिस्ट का नाम है। इन्होंने जियो सैटेलाइट भी बोलते हैं। जियो सैटेलाइट मतलब भूतल्यांकी कक्षा में स्थापित संचार उपग्रह की एक संचार उपग्रह को हम वहाँ पर लगा सकते हैं जिससे हमारा जो है नेटवर्क काफ़ी अच्छा स्ट्रांग हो जाएगा। तो ये एक वैज्ञानिक थे, इन्होंने इसका जिक्र किया था सबसे पहले आर्थर सी क्लर्क का। तो इसका नाम भी आपको ध्यान रखना है। अगला पॉइंट ये कह रहा है भूस्थायी यानी जियो स्टेशनरी उपग्रह पृथ्वी से कितनी ऊंचाई पर होते हैं? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको ध्यान रखना है। छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर रहकर वो परिक्रमण करते हैं और उनका परिक्रमण काल कितना होता है? चौबीस घंटे का होता है। ठीक है, आगे वाला पॉइंट हम लोग डिस्कस करते हैं। तुल्यांकी उपग्रह का उपयोग रेडियो प्रसारण तथा मौसम संबंधी भविष्यवाणी करने के लिए किया जाता है। तो क्वेश्चन ऐसे आ जाता है कि जो है तुल्यांकी उपग्रह का प्रयोग किस काम के लिए किया जाता है? तो रेडियो प्रसारण और मौसम संबंधी भविष्यवाणी के लिए किया जाता है। यानी जितना भी रेडियो का प्रसारण होता है और मौसम संबंधी जो भी भविष्यवाणी की जाती है कि वर्षा होगी या फिर सूखा पड़ेगा, तो वो तुल्यांकी उपग्रह के द्वारा ही की जाती है। ठीक है, अगले पॉइंट पर चलते हैं। पृथ्वी अपनी धुरी पर पश्चिम से पूरब की ओर घूमती है। देखिए हम लोग जब यहाँ से देखते हैं तो हमें लगता है कि सूरज जो है वो पूरब दिशा में निकल रहा है, पूरब दिशा में निकलता है और पश्चिम में अस्त होता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा होने का कारण मेन रीज़न यही है कि पृथ्वी जो है वो अपनी धुरी से पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। मतलब जो हमारी पृथ्वी है वो घूमती है पश्चिम से पूर्व की ओर और, इस कारण हमें सूर्य निकलता दिखाई देता है पूरब से पश्चिम की ओर। ठीक है, और यहाँ पर पलायन वेग का जिक्र हो रहा है। पृथ्वी तल पर पलायन वेग का मान 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड, ये देखिएगा किलोमीटर प्रति सेकंड है, ठीक है। पलायन वेग का मतलब क्या होता है? पलायन वेग का मतलब होता है कि पृथ्वी तल से हम कोई किसी वस्तु को हवा में या आकाश में फेंकें और वो लौट कर वापस ना आए, कभी भी वापस ना आए, तो उसे पलायन वेग कहते हैं। और इसका मान होना चाहिए 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड। मतलब अगर किसी भी वस्तु को इस वेग से हम लोग पृथ्वी के बाहर फेंक देते हैं तो वो कभी भी वापस पृथ्वी पर लौटकर नहीं आएगी, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से निकल जाएगी पृथ्वी के, ठीक है। अब अगले चलते हैं पृथ्वी पर पलायन वेग। देखिए पृथ्वी पर पलायन वेग था 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड, लेकिन यहाँ पर चंद्रमा पर पलायन वेग है 2.38 किलोमीटर प्रति सेकंड, यानी चंद्रमा पर पलायन वेग बहुत ही कम है। और इसके कम होने का कारण क्या है? इसका कारण है कि वहाँ वायुमंडल का अभाव है, वहाँ पर वायुमंडल नहीं है, इसी कारण। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जितने भी पार्टिकल्स होते हैं वायुमंडल बनाने के लिए, जैसे गैस के मॉलिक्यूल्स होते हैं, वो जो है बाहर निकल जाते हैं उसके गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र से, इस कारण वहाँ पर वायुमंडल नहीं बन पाता है, और क्योंकि वहाँ पर पलायन वेग बहुत कम है, टू पॉइंट अड़तीस किलोमीटर प्रति सेकंड। तो आपको दोनों का पलायन वेग याद रखना है, किसका? पृथ्वी का भी 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड और चंद्रमा का पलायन वेग 2.38 किलोमीटर प्रति सेकंड, ठीक है। देखिए अब आपको मालूम हो गया होगा कि हमारे जो ग्रहों की संख्या है वो आठ है और पहले ग्रहों की संख्या कितनी थी? नौ, ठीक है। तो ऐसा क्या हुआ, आई ए यू ये एक संस्था है आई ए यू, इसका नाम आप कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं क्या कि आई ए यू कौन सी संस्था है, इसका पूरा फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। इसने क्या किया है, इसने यम को यानी जिसे प्लूटो कहते थे को ग्रह की श्रेणी से निकाल दिया है। अब सबसे दूर का ग्रह जो है वो वरुण यानी नेपच्यून हो गया है। देखिए इसको निकालने के क्या कारण थे, एक तो इसका कारण ये था कि इसका आकार जो था वो बहुत छोटा था, ठीक है, और दूसरा ये था कि ये दूसरे यानी वरुण की कक्षा को काटता था। आ, जैसे ये इसकी कक्षा है वरुण की और ये प्लूटो की कक्षा है, तो ये इसको ऐसे काटता था, इसलिए इसको हटा दिया गया है वरुण की ग्रह की श्रेणी से, क्योंकि कुछ नियम है हमारे ग्रह के लिए कि हम उन्हीं चीज़ों को ग्रह करेंगे जो इस सारी कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे, ठीक है। तो इसलिए अब इसको हटा दिया गया है और अब हमारा सबसे दूर का ग्रह है वो वरुण है। सोनार एक विधि है जिसके द्वारा समुद्र में डूबी हुई वस्तुओं का पता लगाया जाता है और इसके लिए ये कौन सी तरंगें यूज़ करता है, ये पराश्रव्य तरंगों का यूज़ करता है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि सोनार क्या है। क्वेश्चन तो कई बार ऐसे आ जाता है कि पूछ लेते हैं डायरेक्ट सोनार क्या है, तो आपको पता होना चाहिए सोनार एक जो है मेथड है। इस मेथड के जरिए हम समुद्र में डूबी हुई वस्तुओं का पता लगाते हैं और जिसमें मदद ली जाती है पराश्रव्य तरंगों की। ये पराश्रव्य तरंगें वही हैं जिनके द्वारा चमगादड़ जो है आसमान में उड़ता है। चमगादड़ भी इन्हीं तरंगों की सहायता से आसमान में उड़ता है। ये तरंगे वो अपने मुंह से छोड़ता है और जब ये वस्तु पर टकराती है और फिर उसके पास जाती है तो उसे दूरी का अंदाज़ा लगता है, ठीक है।
अब चलते हैं अगले पॉइंट की तरफ। ये कह रहा है मानव शरीर का ताप सैंतीस डिग्री सेल्सियस या nine point ninety eight point four Fahrenheit होता है, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और यहाँ पे बताना चाहूँगा कि एक फार्मूला होता है ये सेल्सियस को फ़ारेनहाइट पे कन्वर्ट करने का, तो फार्मूला भी आप लोग ध्यान रखिएगा, क्योंकि कई बार हो सकता है आपको न्यूमेरिकल में ऐसे दे दिया जाए कि इसे के सेल्सियस से फ़ारेनहाइट पे कन्वर्ट करिए, ठीक है। तो वो फार्मूला भी आप लोग ध्यान रखिएगा, रिवाइज कर लीजिएगा, और ये इस पॉइंट को भी ध्यान रखिएगा कि मानव शरीर का ताप सैंतीस डिग्री सेल्सियस में होता है और ninety eight point four Fahrenheit में होता है। डॉक्टरी थर्मामीटर, ये तो आप लोगों ने देखा ही होगा। डॉक्टरी थर्मामीटर किस ताप से किस ताप तक नापता है, तो ये देख लीजिए, ये 96 से लेके 110 सेल्सियस तक नापता है, ठीक है, ओ सॉरी फ़ारेनहाइट तक नापता है। और अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये कई बार आया हुआ है एग्जाम में कि माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस, माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमान समान होते हैं, ठीक है। मतलब माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पे जो है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट के जो है इक्वल रहेगा। ये आप अपने मोबाइल में भी कन्वर्ट करके देख सकते हैं। आप खोलिएगा टेम्परेचर कन्वर्ट वाला, तो वहाँ पर माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस डालिएगा तो आपको है दूसरी तरफ माइनस फोर्टी डिग्री फ़ारेनहाइट दिखाएगा, ठीक है। ये पारे का जमने का ताप है, माइनस थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस पर पारा जमता है, ठीक है। पूर्ण विकिरण उपतापमामी तापमापी 800 डिग्री सेल्सियस से भी ऊंचे तापमान को माप सकता है, जैसे सूर्य का ताप। अब ये क्वेश्चन बिल्कुल ऐसे आता है, देखिए किस तरीके से पूछा जाएगा। आपसे पूछा जाएगा कि सूर्य का ताप मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तो आप कहेंगे उत्तापमापी का प्रयोग सूर्य का को ताप मापने के लिए किया जाता है, ठीक है। अब चलते हैं, उबलते हुए जल की उपेक्षा भाप से जलने में अधिक कष्ट होता है। कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि हाथ जल जाता है भाप से, ठीक है। खाना बनाते समय ऐसा अक्सर होता है, तो हमें ज़्यादा तकलीफ होती है बजाय इसके कि हम लोग उबलते हुए पानी से जल जाएं। इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि भाप की जो गुप्त ऊष्मा होती है वो ज़्यादा होती है पानी से, ठीक है। गुप्त ऊष्मा और विशिष्ट ऊष्मा का जो कॉन्सेप्ट है ये मैं आगे आने वाली वीडियोस में पूरा क्लियर करूंगा, ठीक है, आप लोगों को, कि अगर आपको नहीं क्लियर है तो। जीरो डिग्री सेल्सियस पर बर्फ़ जीरो डिग्री सेल्सियस पर जल से अधिक ठंडी लगती है। देखिए जीरो डिग्री सेल्सियस पर क्या होता है, बर्फ़ जमता नहीं है, बर्फ़ जमना स्टार्ट होता है, ठीक है। तो जीरो डिग्री सेल्सियस पर बर्फ़ जमना स्टार्ट होता है। इस पर क्या होता है, जो बर्फ़ होती है उस बर्फ़ जीरो डिग्री सेल्सियस पर जल से अधिक ठंडी लगती है। तो कौन ज़्यादा ठंडा होगा, तो बर्फ़ ज़्यादा ठंडी होगी जीरो डिग्री सेल्सियस पर। अगले पॉइंट को डिस्कस कर लेते हैं, अपेक्षिक आर्द्रता हाइग्रोमीटर से मापी जाती है। तो ये क्वेश्चन डायरेक्ट ऐसे पूछा जा सकता है कि हाइग्रोमीटर क्या नापता है, तो आप कहेंगे अपेक्षिक आर्द्रता हाइग्रोमीटर से मापी जाती है तथा ताप बढ़ने पर अपेक्षिक आर्द्रता बढ़ जाती है। और ये भी पूछा जा सकता है कि ताप बढ़ने पर अपेक्षिक आर्द्रता पर क्या फ़र्क पड़ेगा, तो ताप बढ़ने पर अपेक्षिक आर्द्रता बढ़ जाती है।
सूर्य से ऊष्मा पृथ्वी पर संवहन विधि द्वारा पहुंचती है। ठीक है, सूर्य से ऊष्मा पृथ्वी पर संवहन विधि द्वारा पहुंचती है। यह दो तरीके की विधियां होती हैं, मतलब तीन तरीके की विधियां होती हैं, चालन, संवहन और विकिरण। ठीक है, यहाँ पर संवहन विधि की बात हो रही है। पानी भी संवहन विधि द्वारा गर्म होता है और विकिरण विधि द्वारा जो है सूर्य का प्रकाश पृथ्वी के तक आता है विकिरण विधि द्वारा। अब आगे चलते हैं, प्रकाश के वेग की गणना सबसे पहले रोमर ने की थी। रोमर एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने सबसे पहले प्रकाश की गणना की थी। सूर्य से पृथ्वी पर संवहन विधि द्वारा पहुंचती है, ये पॉइंट रिपीट हो रहा है इस पे। आगे चलते हैं, सूर्य का प्रकाश आठ मिनट उन्नीस सेकंड लेता है पृथ्वी तक पहुंचने के लिए। क्या आप बता सकते हैं चंद्रमा का, ओ सॉरी, चंद्रमा का भी पॉइंट यहाँ पे नीचे दिया हुआ है, वन पॉइंट टू एट सेकेंड जो है लगता है चंद्रमा को प्रकाश पृथ्वी तक आने में। कैसे आता है? देखिए, चंद्रमा को कोई अपना प्रकाश तो होता नहीं है, सूर्य के प्रकाश से चंद्रमा प्रकाशित होता है, ये बात तो आप लोगों को मालूम ही होगी। तो चंद्रमा का जो प्रकाश है, सूर्य का प्रकाश चंद्रमा पर पड़ता है और चंद्रमा से प्रकाश जो परावर्तित होता है वो पृथ्वी तक आने में लेता है वन पॉइंट टू एट सेकेंड, और जो सूर्य का प्रकाश है वो लेता है nine point minute nine minute उन्नीस सेकेंड। तो ये दोनों आपको ध्यान रखते हैं, ठीक है। और ये अगला पॉइंट है, वायुमंडल संवहन विधि द्वारा गर्म होता है। चालन विधि द्वारा क्या होता है? चालन विधि द्वारा एक छड़ गर्म होती है। जैसे आप लोहे की, एक लोहे की छड़ लें और उसका एक साइड को गर्म करें और तो दूसरी साइड भी है, आपको गर्मी का एहसास होगा, तो इस विधि को कहते हैं चालन, ठीक है। और यहाँ पर संवहन विधि का जिक्र हो रहा है। संवहन विधि वो होती है जिससे वायुमंडल गर्म होता है, जिसमें एक पार्टिकल गर्म होता है तो वो ऊपर चला जाता है और उसकी जगह कोई दूसरा पार्टिकल आकर स्थान लेता है। तो इस प्रोसेस को कहते हैं संवहन विधि द्वारा गर्म होना, और वायुमंडल संवहन विधि द्वारा ही गर्म होता है। गैसों और द्रवों में ऊष्मा का संचरण संवहन विधि द्वारा ही होता है, ठीक है। और जो हमारी धातुएं हैं, धातुएं चालन विधि द्वारा गर्म होती हैं। आकाश का नीला रंग दिखाई देता है क्योंकि नीला रंग सबसे अधिक प्रकीर्णित होता है तथा सब फैल जाता है। देखिए यहाँ पर ये कहना चाह रहा है ये पॉइंट, आपको मालूम होगा प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना होता है, तो वो हम लोग बिगियोर में डिस्कस करते हैं, ठीक है। वो आ, तो उसमें होता क्या है कि बैंगनी रंग का जो है प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, वो नीले रंग का सबसे अधिक प्रकीर्णन होता है। इस कारण जो है जो हमें आसमान दिखाई देता है वो नीले रंग का ही दिखाई देता है। द्रव का बुलबुला अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है, ठीक है। द्रव का बुलबुला अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है। ये क्वेश्चन बिल्कुल ऐसे ही पूछ लिया जाता है कि द्रव का बुलबुला किस लेंस की तरह व्यवहार करता है, उत्तल लेंस या अवतल लेंस। तो आपको ध्यान रखना है अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होती है, ठीक है। और स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी, यहाँ पे ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे न्यूनतम दूरी की बात हो रही है जो 25 सेंटीमीटर होती है। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि अधिकतम दूरी कितनी होती है निष्पष्ट दृष्टि की, तो वो अनंत होती है, यानी स्पष्ट दृष्टि की अधिकतम दूरी यानी मैक्सिमम डिस्टेंस अनंत होगी और न्यूनतम डिस्टेंस 25 सेंटीमीटर होती है। तो इतनी पॉइंट बातें जो हैं इस पॉइंट से क्लियर हो जाती हैं। घरों में दी जाने वाली धारा की आवृत्ति यानी जो हमारे घर में लाइट सप्लाई होती है वो 50 हर्ट्स की होती है। उसकी जो फ्रिक्वेंसी होती है वो हर्ट्स की होती है। फ्रिक्वेंसी का मात्रक हर्ट्स है, इसको हर्ट्स में नापते हैं फ्रिक्वेंसी को, ठीक है। तो वो पचास हर्ट्स की होती है। और एक मील 1.6 किलोमीटर के बराबर होता है। तो एक मील जो है कितना बराबर होता है, 1.6 किलोमीटर के। तो एक मील ज़्यादा हुआ किलोमीटर से, ठीक है। दूध की शुद्धता नापने के लिए इलेक्ट्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन भी ऐसे आ जाता है कि इलेक्ट्रोमीटर क्या मापता है, तो आपको पता होना चाहिए दूध की शुद्धता हम लोग इलेक्ट्रोमीटर से मापते हैं। बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में दबाने पर टुकड़े चिपक जाते हैं क्योंकि दाब अधिक होने पर बर्फ का गलनांक घट जाता है। ये तो आप लोगों ने एक्सपेरिमेंट करा भी होगा। आप दो टुकड़े लीजिए बर्फ को, उनको कसकर दबाइए तो आप देखेंगे कि थोड़े समय बाद दोनों टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं। उसका कारण क्या है? उसका कारण ये है कि दबाव जब हम प्रेशर बढ़ाते हैं, मान लीजिए हमको उन दोनों टुकड़ों को पास में लाते हैं और प्रेशर लगाते हैं तो बर्फ़ का गलनांक घट जाता है और वो आपस में चिपक जाते हैं। हवाई जहाज में फाउंटेन पेन से स्याही बाहर आ जाती है क्योंकि ऊंचाई बढ़ने पर वायु दाब में कमी आती है। देखिए जैसे ही हम पृथ्वी से ऊपर जाते हैं वायु दाब जो है वो कम होता जाता है, ठीक है। तो इसी कारण जो है फाउंटेन पेन जो होता है उससे स्याही बाहर आ जाती है क्योंकि वहाँ पर उसे प्रेशर नहीं मिलता और यही कारण है कि स्याही बाहर आती है। साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। देखिए साबुन के बुलबुले के अंदर जो प्रेशर होता है वो प्रेशर उसके बाहर वाले जो वायुमंडलीय दाब का प्रेशर है उससे अधिक होता है। ये कॉन्सेप्ट है थोड़ा सा। उड़ान से पहले हवाई जहाज दौड़ मार्ग पर दौड़ता है। देखिए आपने देखा होगा कि फ्लाई करने से पहले वो उसे दौड़ाते हैं, इससे कार्यकारी वायु दाब बढ़ाने के बढ़ाने के लिए। तो इसका रीज़न क्या है कि उन्हें एक प्रेशर मिल जाता है जिससे वो हवाई जहाज उड़ता है। और दूसरी बात मैं यहाँ पे ये बताना चाहूँगा कि हवाई जहाज उड़ाने के लिए बर्नौली की थ्योरम का प्रयोग किया जाता है। बर्नौली की थ्योरम यहाँ पर लगती है। तो ये क्वेश्चन भी आ जाता है कि बर्नौली थ्योरम का एप्लीकेशन क्या है, तो आप कहेंगे कि हवाई जहाज को उड़ने में बर्नौली की थ्योरम का प्रयोग किया जाता है। हाइड्रोजन से भरा गुब्बा भरा रबड़ का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है क्योंकि वायु दाब वही एयर प्रेशर कम हो जाता है। तो इसी एयर प्रेशर के ऊपर कम हो जाने की कारण कारण से फाउंटेन पेन से स्याही बाहर आती है और हाइड्रोजन गैस का गुब्बारा फट जाता है क्योंकि ऊपर प्रेशर होता नहीं है तो वायु जो है गुब्बारे से बाहर निकलना चाहती है, ठीक है। तो इसी कारण वहाँ फटकर बाहर हो जाती है हाइड्रोजन गैस।
और आगे चलते हैं अगले पॉइंट की तरफ। ये कह रहा है चाबी भरी घड़ी में स्थितिज ऊर्जा होती है। देखिए स्थितिज ऊर्जा क्या होती है? स्थितिज ऊर्जा वो ऊर्जा होती है जो किसी भी वस्तु के उसकी विशेष स्थिति के कारण हो, ठीक है, तो उसे स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। तो और चाबी भरी घड़ी में स्थितिज ऊर्जा होती है। आपने देखा होगा कि बहुत सारी जो घड़ी थी उसमें सेल नहीं पड़ता था पहले, उसमें हम चाबी भर के रख देते थे और वो घड़ी चलने लगती थी, ठीक है। ये काफ़ी पुरानी घड़ियाँ होती थी, तो उसमें स्थितिज ऊर्जा के कारण ही वो काम करती थी। आगे चलते हैं अगले पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट कह रहा है ध्वनि के मुख्यतः तीन लक्षण होते हैं। ये तीन क्वालिटीज होती हैं, तीव्रता, तारत्व और गुणता, ठीक है। अब तारत्व क्या होता है? तारत्व ध्वनि का वह लक्षण है जिसके द्वारा ध्वनि को मोटी या पतली कहा जाता है। आप लोगों ने देखा होगा, कहते हैं कि इसकी साउंड जो है बहुत मोटी है या इसकी साउंड बहुत पतली है, तो ये उसके तारत्व के कारण ही होता है। तारत्व किस पर निर्भर करता है? ये उसकी आवृत्ति पर निर्भर करता है, ठीक है। महिलाओं की आवाज़ जो होती है काफ़ी पतली होती है और पुरुषों की आवाज़ मोटी होती है, उसका कारण यही है तारत्व। प्रतिध्वनि यानी इको साउंड सुनने के लिए श्रोता और परावर्तक सतह के बीच सत्रह मीटर की दूरी होनी चाहिए और ये न्यूनतम दूरी है, कम से कम सत्रह मीटर तो होना ही चाहिए, ठीक है। आपने देखा होगा बड़े-बड़े हॉल्स में या फिर आप जैसे जाते हैं वैली वगैरह में, तो वहाँ पे एक जो है प्रतिध्वनि सुनाई देती है, उसका कारण उसके बीच की जो दूरी है वो कम से कम सत्रह मीटर होनी चाहिए, न्यूनतम दूरी सत्रह मीटर होनी चाहिए। आगे चलते हैं अगले पॉइंट पर। ये कह रहा है कान पर ध्वनि का प्रभाव एक बटे दस सेकंड तक रहता है, यानी हमें एक बटे दस सेकंड तक किसी भी ध्वनि को सुनाई देती है, वो हमारे कान पर इफेक्टिव रहती है। ध्वनि के अपवर्तन के कारण ध्वनि, ध्वनि दिन की अपेक्षा रात में अधिक दूरी तक सुनाई देती है। आपने देखा होगा कि कोई साउंड है लाउड स्पीकर वगैरह की, तो वो हमें रात में ज़्यादा डिस्टर्ब करती है अपेक्षाकृत दिन के। तो इसका कारण क्या है? इसका कारण है ध्वनि का अपवर्तन, ठीक है। इसी गुण के कारण हमें रात में अधिक दूरी तक सुनाई पड़ती है ध्वनि अपेक्षाकृत दिन के। चंद्रमा पर वायुमंडल की अनुपस्थिति के कारण ही प्रतिध्वनि सुनाई नहीं पड़ती। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया ऊपर वाले पॉइंट में कि श्रोता और परावर्तक तल के बीच में मिनिमम सत्रह मीटर का जो है डिस्टेंस होना चाहिए, ठीक है। लेकिन ऊपर तो वायुमंडल है ही नहीं चंद्रमा पर, तो वहाँ पर प्रतिध्वनि जैसा कोई कॉन्सेप्ट यूज़ ही नहीं होता। तो आपको ध्यान रखना है कि वहाँ प्रतिध्वनि नहीं सुन सकते हम लोग। वायुमंडलीय दाब को बैरोमीटर से नापा जाता है। ये क्वेश्चन जैसे डायरेक्ट आ जाता है कि बैरोमीटर से हम लोग क्या नापते हैं, तो वायुमंडलीय दाब को नापते हैं। और इससे हमें फ़ायदा क्या होता है, इसकी सहायता से मौसम संबंधी पूर्वानुमान लगाया जा सकता है कि मतलब जो है वो हम लोग नीचे भी डिस्कस करेंगे नीचे के पॉइंट्स में कि क्या होता है बैरोमीटर से। देखिए बैरोमीटर का पाठ्यांक जो होता है उसका, वो अगर एकाएक नीचे गिरता है यानी रैपिडली नीचे गिरता है तो क्या होता है, तो आंधी आने की संभावना रहती है। और अगर इसका पाठ्यक्रम धीरे धीरे नीचे गिरता है, मान लीजिए स्लोली स्लोली नीचे गिरता है ऐसे, तो वर्षा होने की संभावना रहती है। और पाठ्यक्रम अगर धीरे धीरे ऊपर चढ़ता है तो दिन साफ रहता है। तो ये तीनों पॉइंट ही आपको ध्यान रखने हैं कि क्या होता है कब, आ, क्योंकि ऐसे पूछ लिया जाता है कि मान लीजिए बैरोमीटर का पाठ्यक्रम धीरे धीरे नीचे गिरता है तो क्या होगा, तो आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे कि आंधी आएगी, वर्षा होगी या दिन साफ रहेगा। तो आपको बताना है कि वर्षा होगी। इस तरीके से ये तीनों पॉइंट आप ध्यान रखेंगे। अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। हवा की उपेक्षा कर पानी में वस्तु को उठाना आसान होता है, क्योंकि पानी में वस्तु का भार में कमी हो जाती है। देखिए पानी अगर आप एक बैग लें, उसे ऐसे उठाएं हवा में और उसी को बैग को अगर पानी में डालें तो पानी में उठाएंगे तो आपको थोड़ा हल्का लगेगा वो। उसके पीछे का रीज़न क्या है? उसके पीछे का रीज़न ये है कि पानी में वस्तु के भार में कमी हो जाती है, इसलिए वो हमें हल्का लगता है। और जब बर्फ़ पानी पर तैरती है तो उसका एक बटे दस भाग पानी के ऊपर रहता है। देखिए जैसे मान लीजिए ये पानी की सतह है तो एक बटे दस भाग जो है उसका पानी के ऊपर रहता है और बाकी का भाग जो है वो पानी के नीचे रहता है। कितना भाग ऊपर रहता है? एक बटे दस भाग, यानी एक भाग ऊपर रहेगा तो दस भाग नीचे होगा। आ, साबुन के घोल के साबुन के घोल के बुलबुले घोल के पृष्ठ तनाव से कम तनाव के कम होने के कारण बड़े होते हैं। ठीक है, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है, ये एज it is. हालांकि ये क्वेश्चन में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जो है आपके कॉन्सेप्ट के लिए इंपॉर्टेंट है। साबुन के घोल के बुलबुले घोल के पृष्ठ तनाव कम होने के कारण बड़े होते हैं। पतली सुई पृष्ठ तनाव के कारण ही पानी पर तैर पाती है। ये क्वेश्चन ऐसे आ जाता है, ये डायरेक्ट ही पूछा जा सकता है कि पतली सुई जो होती है वो आ, पानी पर तैर पाती है, लेकिन अगर हम कोई आ, जो काफ़ी एक टुकड़ा डालते हैं उसका धातु का, वो डूब जाता है, उसका पीछे का कारण क्या है? तो उसके पीछे का कारण जो है कि वो अपना उसका भार के मुताबिक जो है पानी नहीं हटा पाता। लेकिन जो है पतली सुई है वो अपना उतना तनाव होता है उस पर प्रेशर, तो उस कारण वो तैर पाती है। और ये कौन जो है पृष्ठ तनाव के कॉन्सेप्ट पर ही है। पृष्ठ तनाव के के कारण ही द्रवों की बूंदें गोलाकार होती हैं। तो ये क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है कि किस कारण द्रव की बूंद गोलाकार ही होती है। आपने किसी और साइज की जो है द्रव की बूंद नहीं देखी होगी, मतलब चौकोर बूंद कभी नहीं देखी होगी या इस शेप ट्रायंगल की शेप में नहीं देखी होगी, गोल ही क्यों होती है? तो गोल होने का कारण उसका पृष्ठ तनाव है। दोस्तों ये जो पॉइंट्स हैं इसकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। ये सारे पॉइंट आपको एग्जाम में एक बार पढ़ के जाने हैं क्योंकि इससे क्वेश्चन मिल सकता है आपको। पानी में मिट्टी का तेल डालने पर पानी का पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, जिसके कारण पानी की सतह पर तैरते मच्छर के अंडे डूब जाते हैं, ठीक है। तो जब हम लोग देखते हैं कि गड्ढे वगैरह में पानी जो है मच्छर बहुत ज़्यादा हमें परेशान करते हैं, मलेरिया या डेंगू फैलने लगता है, तो हम क्या करते हैं, हम उन मिट्टी के तेल को उन गड्ढों में डाल देते हैं, जिससे क्या होता है वहाँ पृष्ठ तनाव कम हो जाता है और जो उसके तैरते हुए मच्छर के अंडे होते हैं वो सब डूब जाते हैं और मच्छर की समस्या ख़त्म हो जाती है। तो इसीलिए ऐसा किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे साइंस का कौन सा कॉन्सेप्ट लग रहा है, ये पृष्ठ तनाव वाला, ठीक है।
ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है और एज इट इज़ पूछा जाता है। नदी से समुद्र में पहुंचने पर जहाज़ थोड़ा ऊपर उठ जाता है क्योंकि समुद्र में उपस्थित नमक के कारण इसमें सघनता अधिक हो जाती है। देखिए आप लोग जानते हैं कि नदी और समुद्र में क्या फ़र्क होता है। समुद्र के पानी में नमक ज़्यादा घुला होता है, ठीक है, इसके कारण वो ज़्यादा डेंस होता है, और जब कोई जहाज़ नदी से समुद्र में जाता है तो इसीलिए वो थोड़ा सा ऊपर उठ जाता है। गरम सूप स्वादिष्ट लगता है क्योंकि गर्म द्रव का पृष्ठ तनाव कम होता है, अतः वह, क्योंकि गर्म द्रव का पृष्ठ तनाव कम होता है अतः वह जीभ के ऊपरी लगभग सभी भागों में अच्छी तरह फैल सकता है। इसीलिए कहा जाता है कि खाना जो है गरम गरम खाना चाहिए, गरम गरम खाना ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है, यही एक रीज़न है उसका। साफ जल का पृष्ठ तनाव साबुन के घोल के पृष्ठ तनाव से अधिक होता है। साबुन के घोल को जल में भिगोकर, जल में मिलाकर जल के पृष्ठ तनाव को कम किया जा सकता है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। आसंजक बल के कारण ही जल की वस्तुओं को भिगोता है। देखिए दो तरीके के बल होते हैं, आसंजक बल और सासंजक बल। इन दोनों के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखिए पहले सासंजक बल के बारे में देख लेते हैं। सासंजक बल वे बल होते हैं जो एक ही धातु के ऊपर लगते हैं। जैसे मान लीजिए ये पानी है, ठीक है, और पानी के जो मॉलिक्यूल्स होंगे उनके बीच जो लगने वाला बल है वो सासंजक बल कहलाएगा। लेकिन यही पानी का जो बल है वो अगर कांच के उस पर लगे, पानी के मॉलिक्यूल्स और जो है कांच की सरफेस के बीच अट्रैक्शन हो तो वो आसंजक बल के कारण होगी। यानी दूसरे किसी मेटल के या दूसरे किसी पार्टिकल के बीच लगने वाले बल को आसंजक बल और एक ही वस्तु के बीच लगने वाले बल को सासंजक बल कहते हैं। ब्लॉटिंग पेपर स्याही को शीघ्र सोख लेता है क्योंकि इसमें छोटी-छोटी केश नलिकाओं की तरह कार्य करते हैं, छोटे-छोटे छिद्र केश नलिकाओं की तरह कार्य करते हैं। ब्लॉटिंग पेपर आपने देखा होगा, इसमें कई सारे जो होते हैं छिद्र होते हैं जो केश नलिकाओं की तरह कार्य करते हैं और इसी कारण ये स्याही को सोख लेता है। लालटेन या लैंप की बत्ती या पेड़ की शाखाओं तनों में केशिकात्व के कारण ही क्रिया के द्वारा ही पानी पहुंचता है। देखिए ये एक प्रोसेस होती है जिसका नाम है केशिकात्व। इसमें क्या होता है, नीचे से पानी ऊपर जाता है और ये ऐसा क्यों होता है, ये जो है लालटेन या लैंप की बत्ती या पेड़ की शाखाओं में केशिकात्व के कारण ही पहुंचता है पानी, ठीक है। लोलक घड़ी गर्मियों में सुस्त तथा सर्दियों में तेज हो जाती है। लोलक घड़ी आपने देखी होगी, इस तरीके का एक पेंडुलम होता है, ठीक है, उसे लोलक घड़ी कहते हैं। और ये क्या होता है, ये गर्मियों में सुस्त हो जाती है और सर्दियों में तेज हो जाती है। चंद्रमा पर लोलक घड़ी को ले जाने से उसका आवर्तकाल बढ़ जाएगा। ये क्वेश्चन भी ऐसे पूछ लिया जाता है कि अगर चंद्रमा पर हम लोलक घड़ी को ले जाएंगे तो उसका आवर्तकाल में क्या फर्क पाएगा।
तो उसका आवर्तकाल बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा? क्योंकि चंद्रमा पर जी का मान पृथ्वी के जी के मान का एक बटे सोलह गुना होता है। ठीक है, तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो? इसमें हमने कई सारे पॉइंट को डिस्कस किया है। ये सारे पॉइंट साइंस और स्पेशली फिजिक्स से रिलेटेड थे। ये आपके R R B N T P C और R R B group D में बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। आई और I hope मुझे इसमें से चार या पाँच क्वेश्चन तो आपको मिलेंगे। ये इस वीडियो का तीसरी सीरीज़ है, इससे पहले मैं दो वीडियोस और ले आया हूँ आपके लिए, ठीक है, और आगे चार से पाँच वीडियोस की और आने की उम्मीद है। तो दोस्तों इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब कीजिए और इसका जो पीडीएफ लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जो आपको एग्ज़ाम से पहले एक बार देख कर जाना है। तो thank you for watching.